नमस्कार, मैं हूं नव्या। आइए बात करते हैं एंटरटेनमेंट वर्ल्ड की। ग्लैमर वर्ल्ड में fans के दिलों में छा जाने के लिए बस एक अच्छे कैरेक्टर की जरूरत होती है। वो रोल जिंदगी भर उस कैरेक्टर के साथ चलता है। हैंडसम हंक barun sobti को भी ऐसा एक रोल तब मिला जब वो टीवी इंडस्ट्री में काम कर रहे थे। शो इस प्यार को क्या नाम दूं में उन्होंने अर्नव सिंह रायजादा का कैरेक्टर प्ले किया था। आज भी एक्टर को इसी कैरेक्टर के लिए याद किया जाता है। barun ने टीवी और फिल्मों दोनों में काम किया है और अब वो OTT पर अपना लक आजमा रहे हैं। वो 2020 में वेब सीरीज असुर में दिखे और उनका ये शो हिट हो गया। अब इस शो का दूसरा सीजन आ रहा है। शो एक जून से जियो सिनेमा पर स्ट्रीम हो रहा है। हर तरफ barun sobti के नाम के चर्चे हैं। ऐसे में आइए नजर डालते हैं एक्टर के करियर जर्नी पर। barun ने 2009 में अपने करियर की शुरुआत की थी। वो शो श्रद्धा में नजर आए थे। इसके बाद उन्होंने शो दिल मिल गए में कैमियो किया था। ये नेगेटिव रोल था। 2010 में उन्होंने पहला लीड रोल मिला। वो शो बात हमारी पक्की है में दिखे। इसके बाद से उनकी किस्मत के सितारे चमक उठे। 2011 में वो शो इस प्यार को क्या नाम दूं में नजर आए। शो में वो एक्टर sanaya irani संग Romance करते दिखे। सनाया संग उनकी रोमांटिक केमिस्ट्री hit हो गई। वो रोमांटिक हीरो बनकर उभरे। ये उनके करियर का सुपर हिट शो है। इसके बाद उन्होंने फिल्मों की तरफ स्विच करने के बारे में सोचा। उन्होंने मैं और मिस्टर राइट, तू है मेरा संडे, 22 यार्ड्स, हलाहल और 200 हल्ला जैसी फिल्में की, लेकिन फिल्मों में barun फ्लॉप रहे। इसके अलावा उन्होंने डिज्नी प्लस हॉटस्टार की सीरीज तन्हाइयां, ऑल्ट बालाजी की the great Indian disfunctional family जैसी वेब सीरीज की। OTT पर barun के नाम को पसंद किया जा रहा है और अब देखना होगा कि असुर 2 को fans कैसा रिस्पॉन्स देते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।